हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक टू मैं चैनल दोस्तों आज मैं सब के लिए लेकर आ चुका हूँ ग्रीन और बैंड 10 के टॉइज का कलेक्शन और यहां पर हमारे पास स्टेशनरी भी है और गैजट्स भी है और सारे के सारे ग्रीन कलर के तो बहुत मज़ा आने वाला है क्यों किना एक से बढ़कर एक चीज़े है और बहुत सारी चीज़े ऐसी है इसके अंदर जो आपने लाइफ में कभी नहीं देखेंगी नहीं कभी सोचेंगी ऐसी चीज़े मैं आप सब के लिए लेकर आया हूँ तो बिना किसी देरी के शुरू कर देते आज हमारे पास क्या-क्य है तो सबसे पहले आपको दिखाने वाल हमारे पास है एक सटंट कार एक रिमोट कंट्रूल सटंट कर गाईस यह बहुत कि अब ब्लैक कलर का रिमोट जिसके रैड कलर के बटन है और गाइस इसके अंदर भी दो डबले साइज की बैटरी हमने पहले है लगा लिये तो हम इसको उन कर लेते हैं कार को और कार पहले से इसको चला ग founding दिखातों मैं आपको यह देखो किस तरीके से यह बटन दबाए तो इसके वील इदर घूम रहे हैं इदर दबाओंगा तो इदर घूमेंगे और आगे बढ़ाओंगा तो आगे की तरफ भागेंगे और पीछे की तरफ भागेंगे इसको नहीं जब हम जमीन पर चलाएंगे तो आप देख पाओगे इसकी स्पीड कितनी घजब की है चलिए इसको ना ले चलते हैं और जमीन पर उडाते हैं सबसे पहले आप इसकी लुक देखो जमीन के उपर यह कितनी जादा अच्छी लग रही है इसकी अगले टायर चोटे और पिछले टायर बढ़े है जिसकी व की लुक भी यहाँ पर दी गई है तो चलिए इसको चलाने की कोशिश करते हैं और दबाते हैं इसका बटन तो यह सबसे पहले आगे बगा के देखते हैं देखो क्या स्पीड है स्टंट कितने बड़िया कर रही है यह कितने बढ़िया चल रहा है इसे लोटन दबाते हैं तो यह कैसे गच najbardziej लोट बचन तो अब इस तरब घू होकरे हैं और जब यह आगे भगने वाल और यहाला एक साथ दबाएं MONगे तो देखो क्या होता है और देखो कैई, यह तो यपागलो की तरह ही घुमने लगेगी, यह देखो एक दम पागली हो जाती है, अब हम दबाते हैं नीचे वाला और ये वाला, अब देखो कैईς, अब यह अलगी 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 स्टन्ड करे जा रही है अलगी level के देखो गाईज यह उदर जाकर रुख गई है अब इसको आगे बुला लेते है थोड़ा अपने पास और देखते हैं कैसे आती है यह थोड़ा पहले इसको सीधा कर लेते है और पीछे करते हैं थोड़ा अब थोड़ा सीधे कर लेते हैं इसके wheels को और अब इसको आगे बुलाते है और guys को आगे बुलाना भी बहुत ही मुश्किल काम है ये देखो इसके tire क्योंकि इसके tire जो है बहुत तगडे stunt करने लग जाते है कितनी बड़ी है ना guys ये गाड़ी इसको चलाने का मज़ा ही अलग है बहुत ही तेज भागती है guys ये तो कैसी लगी आपको ये हमारी green color की stunt car comment में बताना guys मुझे तो इसको चलाने में बहुत मज़ा आया और इसको रख देते हैं और देखते हैं अगली चीज़े क्या है नेक्स्ट हमारे पास है green color की बहुत प्यारी गन ये एक dart gun है और देखो इसकी look कितनी जबरदस्त है यहां से भी यहां से भी और यहां पर इसकी 4 dart दी जाते हैं जो इसी के अंदर से set हो जाती है जब भी आपको चलाने हो एक dart ऐसे निकालो और यह डार्ट बहुत ही soft होते हैं इससे चोड भी नहीं लगती है इसको इसके अंदर डाल दो ऐसे fit हो गई fit होने के बाद यहां से इसका trigger है इसको इस तरी के खीचलो launcher को अब यह trigger है इसका यहां पर इसको दबाओगे तो यह बहुत तेज चलते हैं देखना और यह देखो काई अब की बार तो मेरे हाथ से लगके दूर गई है उचलके एकदम और काफी fast थी यह वाली तो अब यहां लगा लेते हैं फिर से launch करके अब किसको थोड़ा जमीन पर चलाते है देखते है और देखा काई आपने उसमें पूरा pen हिला दिया किस तरीके से चली थी अब हमरे पर last बचिए last वाली को भी चलाई लेते है फिर से launch कर लेते है और अब की बार फिर से हम हाथ के पर ही चलाते है तो यह देखो काई मेरे हाथ पे लगके यह यहीं गिर गई देखो कितना मज़ा है ना गई इसको चलाने में और इसके साथ आपस में भी fights खेल सकते हो पर इससे चोटनी लगेगी इसकी यह खासियत है तो इसके साथ आप अराम से खेला जा सकता है काफी प् पास ना बहुत ही awesome चीज़ है यहाँ पर गाइज हमारे पास green color का band 10 वाला walkie talkie है जो आपको बहुत पसंद आएगा यह देखो कितने बढ़िया walkie talkie है देखो यहाँ पर band 10 लिखा है और यहाँ पर walkie talkie लिखा हुआ है यहाँ पर भी band 10 लिखा है यहाँ पर walkie talkie लिखा ना है और बात करनी है जैसे हमें तो मौनने मुझे बात करनी है इस से तो हमें यह बन già बाहंगा और बोलोगा देखो आओ आ चाहे आो अ क्यु cursed अब मुझे मालो इसमें बोलना है इस वाले बंदे से बात करनी है तो यह बटम दबाऊंगा और दूर से बोलूगा कितने बड़ी आया ना गाईज यह वाकी टोगी आप इसको बहुत दूर तक लेके जा सकते इसकी रेंज बहुत जादा है अब मैं यहाँ पर रखके काफी दूर चले जाता हूं और दूर से बोलता हूं देखते हैं आपको मेरी आवाज नहीं सुनाई देगी बस आपको ना देखें इसके अंदर मेरी आवाद सुनाई देगी मैं बाहर जाकर बोलता हूं है है अ है है आधा ना भी दो करते हैं है है था घू अटाल है कर्क्राध बैक्स करेस्सारा इस फिर ताफेंपर दो तो गाइस आपने देखा कैसे मेरी आवाज आ रही थी इसके अंदर आई होप आपको सुनाई दियोगी हमारी आवाज और काफी मज़ा होगा आपको देखने में और कैसा लगए आपको हमारे बेंट 10 के वाकी टोकी जल्दी से कमेंट में बताओ यार मुझे तो बहुत अच्छे लगे बहुत मज़ा है इसको यूज करने में अगली चीज़ गाइस हमारे पास है बेंट 10 की कैलकुलेटर वाली पैंसिल बॉक्स यहाँ पर देख सकते हो कैलकुलेटर हमें मिलता है इसको यहाँ पर आप कैलकुलेशन वगेरा कर सकते हो सारे ही बटन इसके अंदर काम करते हैं और यह ओफ का बटन है यहाँ से ओफ कर सकते हो यहाँ पर चार बटन है एक दो तीन और यह चार यह देखो इसके अंदर हमने समान रखा हुआ है तो इसके अंदर इतना बड़ा-बड सवान फिट हो जाता है यह सब erasers है हमने इसको इनके अंधर फिट कर दिया यह एक alien वाली erasers है इसको भी हमने इसके अंदर फिट कर दिया यहाँ पर शापनर है यहाँ से खोलके आप पर पैंसिल ओलर मिलते हैं आप पैंसिल भगारा रख सकते हो और यहां से उपन करके इसके अंदर भी आपकी बहुत सारी स्टेशन यह अराम से आ जाएगी तो कैसे लगी आपको band time की यह jumbo pencil box जल्दी से बताओ guys मुझे और next guys हमारे पास एक fidget spinner है बहुत बड़ी है metal का पूरा metal का बना हुआ है यह flower वाला fidget spinner बहुत ही लाजवाब है और इसकी speed भी बहुत अच्छी है काफी देर तक यह घुमता रहता है एक बार गुमाने के बाद काफी जबरदस्त है यहां पर guys हमारे पास देखो क्या है एक भूत वाला एक ball है जिसको आप rubber से ऐसे हिला सकते हो और जब आप इसको हिलाओगे न तो इसके अंदर guys light भी जलती है और इसके अंदर sound भी आता है यह specially छोटे बच्चों के लिए green color का toy है और इसके उपर एक दम इस तरीके से ऐसे rub करोगे तो आपको गुदगुदी भी होगी तो काफी प्यारा है ना guys यह green color का toy है यहां पर guys हमारे पास एक green color का star वाला sharpner है इससे आप pencil sharp कर सकते हो यहां से pencil डालो और pencil sharp हो जाएगी बाद में आप ऐसे open करके सारा कच्रा निकाल के फैक सकते हो बहुत है रहाम से काफी लाजवाब है ना यहां पर guys हमारे पास एक green color की चपल है और मैं आपको बता दूँ यह sandal है यह एक sharpner है यहां से pencil डाल के sharp करो और बाद में ऐसे open करके आप कच्रा निकाल के फैक सकते हो इसको आप यूज कर सकते हो यह बहुत ही अच्छा highlight करता है यह study के time पर बहुत help करता है जो important lines होती important words होते है उनको आप इस highlighter की help से mark कर सकते हो बहुत ही काम की चीज होती है guys यह और next guys हमारे पास यह देखो क्या है हमारे पास एक band 10 की light music वाली watch है यहां पर band 10 printed है यहां पर तो band 10 का face ही पूरा 3D में दिया गया है इधर band 10 alien है band 10 लिखा हुआ है यहां से open करोगे तो यहां पर आप देख पाओगे time यहां पर time आता है और यह जो दो बटन है time set करने के लिए और यह वाला lighter music का button है तो यह बटन on करते हैं इसके अंदर बहुत यह प्यारा light or music play हो जाता है है ना काईज कितना प्यार lighter music मैं room में light off करके इसका light music आपको proper दिखाता हूँ तब आपको ज्यादा मज़ा आएगा तो यह देखो guys हमने इसको on कर दिया और देखो क्या बढ़िया light music इसमें आ रहा है और इसका face open करके भी आप light music enjoy कर सकते हो और time भी आप देख सकते हो काफ गजब तरीके से lights इसकी दिखरीती एकदम मज़ा आ रहा था ना इसका light और music enjoy कर रहा है और यह पीछे hole दिया गया रहा यह इसका speaker है इसके अंदर से ही sound आता है और next guys हमारे पास देखो क्या है एक बहुत ही जवरदस्त एक pen है पर मैं आपको बता दू यह pen जैसे दिखने वाली एक pencil है यहां से open करोगे यहां पर ग्रिफाइट एक दम लिट दी गई है और यह खतम नहीं होती है गिस्ती नहीं है क्योंकि बहुत long term तक यह काम चलती रहती है और इसके साथ हमें eraser भी मिलती है जो eraser हमें इसी के अंदर मिल जाती है यह रही इसकी eraser जो इसी के अंदर और यहां पर गईज हमारे पास देखो क्या है हमारे पास है band 10 की तलवार यह देखो गईज यहां पर band 10 का logo है watch का यहां पर band 10 alien force लिखा हुआ है यहां पर दो band 10 के aliens भी बने हुए है देखो कितने सही लग रहे है ना इसके अंदर एक button है इधर यह button दबाओगे इसके अंद कितना बड़े lighter music कितना बड़े light music और कितना बड़े light music आ रहे हैं ना इसमया सको blue में light of करके दिखाता हो आपको ज्यादा मजा आएगा देखने में तो गाइज अम मैं इसको frame में लेका राता और देखना आप शका light and music अब देखो आइस कितनी बढ़ी आहे ना और यहां पर इसकी कितने अच्छी लाइट जलती है यहां पर देखो ब्लू लाइट की वज़े से पूरे कमरे में एकदम ब्लू लाइट रोशनी हो गई है देखो बढ़ी है ना गई और इसके तो आप इस तरीके से खेल भी सकते हो अलाग तरवार लेकर इस तरीके से तलंसे हैं अबांना जांक्य կह सब्लू केंच मेंड़ाउन अच्छी लगी अई आगा है जैसे यहां पर हमारे पास green color का slime भी है जैसे कि मैं आपको बता है सारी चीज़े green color की तो रहाएं आपको निकाल के दिखाते हैं यह हमारा slime और देखो कितना मस्त है यह किस तरीके से निकल रहा है वाओ इसके साथ खेलने म至ल अब होग才ए और स्लाइम की हेल यह जो की紧िनलों के पास लाइम होता उग्या अगर आपके पास सलाइम होता है मुझे मुझे बताना कमेंक में कि आपके पास कौन से कलर का slime है मैं ज़रूर पढ़ूँगा आप लोगों के comments काफी बढ़ी है ना guys यह और यहाँ पर guys हमारे पास देखो क्या है हमारे पास एक auto रिक्षा है green color का यह तो green और yellow color का auto रिक्षा है और यहाँ पर टेक्सी लिखा है यहाँ पर number plate से भी बिल्कुल real ही यह दिखता है देखने में और यह pull back action auto है पीछे pull करके छोड़ोगे तो बहुत ही तेजी से आगे की तरफ यह भागता है मैं आपको ना इसको जमीन पर चला के भी दिखाता हूँ तो guys यह दो को इसकी जमीन पर इसकी look देखो एकदम real auto की तरह ही बढ़ी आया ना अब इसको चला कर देखते हैं फोड़ा जमीन पर जमीन पर रख देते हैं और पीछे पूल करते हैं और छोड़ते हैं कैसे भागे गाई तो यह देखो और यह देखो गाई दर्वाजे में जाकर बढ़ी आया गाईज यह इसको चलाने का ना मज़ा यह लगा गाई बहुत मज़ा आता है इसको चलाने में और क्योंकि स्पीड इसकी इतनी जादा है ना कि बहुत ही गजब तरीके से यह परफॉर्म करता है तो कैसा लगा आपको यह हमारा आटो रिक्षा या फिर थ्रीविलर कमेंट में बताना और किस-किस ने इसके अंदर ट्रैवल किया है यह भी मुझे जरूर बताना और काफी बड़ी आनेकदम रियल जैसा ही नजर आता है चलिए देखते है नेक्स्ट क्या है हमारे पास और नेक्स्ट देखो हमारे पास ए से कैसे मु आप बंद भरी खोल पुज़्स भीज़्स तरीके सेसा मुझा पंद भी खूल यह क Diese इसकी मुछ उपर नीचे होते हैं को कच इस तरीके से और पैंसिल मैं आपको शाप करके दिखाता हूं एक बढ़ी पैंसिल लेते हैं और शांप करके देखते हैं तो हमारे प हमने इसको शार्फ होने लगा दिया तेखो हमारी pencil हूं निकाल के दिखाऊंगा कैसी होतिए pencil शार्फ होने के बाद तो यह देखो उदिखो इसको निकाल रहे है बाद और यह देखो इस में is 20 seconds में हमारी pencil को कितना जादा बढ़िया शाप कर दिया है कितना मस्त शापनर और आप देख रहे होगे डश्ट बिल्कुल भी नहीं किरा क्योंकि सारा डश्ट इसी के अंदर क्लेक्ट हो जाता है तो इसके पेट के अंदर ही सारा डश्ट आपको मिल जाएगा देखो यह रहा एक दो तीन चार पांचे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा यह काफी बढ़िया पोश्टर कला रहा है आपको कुछ नहीं कर रहे हैं यहाँ पर पानी लेना होता और यह ब्रश भी दिया गया है पानी के थोड़ा यह डालो ब्रश में डिप करो और जो भी कलर लेना है उसके अब एक ऐसी एरेजर दिखाऊँगा ना जो आपने शाहिदी देखियोगी इसका नहीं है प्रेस पैन इरेजर और यह ना काफी यूनिक एरेजर है अपने शाहिदी लाइफ में यह वाली इरेजर कभी देखियोगी मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ यह आपको बहुत तो ताकि जो इरेजर है इसके अंदर चलिए अब इरेजर हमारी इसके अंदर चलिए यूज कैसे करेंगे हम इसको बार बर प्रेस करेंगे और बार प्रेस करने से हमारी इसके अंदर से इरेजर जो है बहार आ जाएगी और इरेजर हमारी बहार आने वाली है गाईस मैं देखो गाई हमारी एरेजर यहाँ पर बाहर आ चुकी है आप हम इसको यूज कर सकते हैं यह जब हम इसको इरेज कर लेंगे तो आपको simply दबाना है और अंदर चली जाती है और जब भी आपको यूज करनी हो बार बार आप इसको दबाओ और इरेजर बाहर आने लगेगी यह देखो Eraser यहाँ पर भाहर आ चुकी है और जितनी भी आपको Eraser use करनी है उतनी आप बाहर निकाल के use कर सकते हो बार-बार आप जितना दबाओगे उतनी ही Eraser भाहर आ जागी देखो मैंने इसको इतना दबाया और Eraser इतनी बाहर आ गई और अंदर करना है सिंपली प्रेस करके रखो अंदर चली जाती है और जब यह वाली खतम हो जाए तो आप यह वाली एक्ष्टा इरेजर इसके अंदर डाल सकते हो कैसी लगे आपको पैन प्रेस वाली डैनसोर इरेजर कमेंट में बताना मुझे तो यह बहुत ही अच्छे के लिए रेडी है अब हम क्या करेंगे यह वाला बटन दबाएंगे ब्लैक बटन यह पर इसको दबाएंगे तो इसके अंदर से प्रोजेक्टर लाइट निकलेंगी अलग-अलग इमेजिस आप देख पाऊँगे तो मैं रूम में अंधेरा कर देता हूं फिर मैं आपको इ इसको थोड़ा वॉल पर हम चलाएंगे तो यह देखो हम इसको वॉल पर ले आया है अब यह देखो यह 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 वाज बटन दबाता हूं में यह यह आगी बेंट एलियन की इमेज अब यह दुबारा दबार हूं जतनी बार मैं इसको बार-बार प्रेस करूंगा अलग- अलग इमेज आपको देखने के लिए मिलेगी तो यह देखो जैसे यह दो बेंट एन है वोच को मैं पास लेके जाओंगा वह दूर लेके जाओंगा तो इमेज उतनी ज्यादा बड़ी नजर आएगी और खुल के नजर आएगी यह देखो और बार-बार यहां से भी बटन दबाऊंगा तो भी मैं इमेजिस चेंज कर सकता हूँ देखो अलग-अलग बेंट 10 के एलियन्स की बेंट 10 एलियन फोर्स की इमेजिस आप देख पाएंगा मैं पास आ रहा हूँ तो यह इमेज छोटी हो जाएगी अभी कितनी बड़ी आ रही थी और आप देखो कितनी छो हैं वील एक साथ भूमते हैं सारे ही रोच दुसरे से कंट्रोल होते हैं यह चला यह बहुत दबाऊः चलो और बहुत तेजी सेच आटी है और बहुत यह ही खो हिक लाख करती है काफी शांदार है फिल्स तो टीम ओफ रोड रेसिंग ये ओफ रोड रख है और इसके टायर इतने बड़े है ये कभी भी कीचड में दलदल में नदी में नहीं फसेगा और इसली ये क्रॉस कर देता है और यहां पर हमारे पास एक पजल टो है काफी बढ़िया और इसकी हेल्प से आप बहुत सारी अल सेवेंटी टू अलग अलग शेप्स बना सकते हो ये देखो काफी अलग अलग तरीकों से यह तो बहुत अलग तरीके से यहां पर काम करता है और इसको तो सीधा नहीं कर पाना ही एक बर एक खुल जाए ना आपसे तो इसको सीधा कर पाना ही मुश्किल होता है ये बहुत अ टरिके से यह पर काम करता है यह देखो अब यह क्या बन गया अब यह дーーug फूख सब क्या सकते क्योंकि अएसा हो जाता है इसको पैक करने के लिए बहुत вाटर यह यहی एक डिमाग लगाना पड़ता है यहां यह नहीं हमारे बर यह पर खेलन या पर हम इनले हैं चरफ कlais सकते से हैं यहाँ उसलांट किस्क को आए कमेंगे बता रहा मुझे सक defiri तो काफी मज़ा आता यह से खेलने में और आपने किस ने यह से खेला है आप मुझे कमेंट में जरूर बताना यहां पर गईज हमारे पास एक शापनर आप सारा कच्रा निकाल सकते हो बहुत ही आराम के साथ यहांपर हमारे पास एक bowl वाला शापनर है, smiley face वाला, यहांसे pencil डाल के शाप करो, और ऐसे open करके, सारा कच्रा आप निकाल सकते हो, यह देखो कुछ इस तरीके से, यहांपर blade भी इसका, इधर guys हमारे पास एक flower वाला शापनर है, यहांसे pencil डाल के शाप करो, बाद में flower के face को आपको हटाना है, और यहांसे सारा dust आप निकाल सकते हो, जब यह full हो जाए, इधर guys हमारे पास band 10 की एक stunt कार है, और यह pull back action कार है, इसको आप पीछे pull करके, छोड़ोगे, तो यह आगे की तरफ भागती है, देखो मैं आपको थोड़ा सा पीछे pull करके, चला के दिखाता यह देखो तुम stunt करके कैसे घूम गई, आपने देखा, काफी बढ़िया कार है, यहाँ पर guys हमारे पास band 10 की एक pencil box है, calculator वाली, यहाँ पर देखो band 10 की 3D image यहाँ दी गई है, जब मैं इसको हिला रहा हो तो यहाँ पर image change हो रही है, यह देखो, यहाँ एक button है, इसको calculator भी use कर सकते हो, calculator भी, यहाँ पर बहुत अराम से काम कर रहा है, और इसको open करोगे, यहाँ पर हमें table lamp मिलता है, जिसको आप यहाँ से button on करके on कर सकते हो, रात के समय यह बहुत ही जादा bright रोशनी देता है, सब कुछ इससे bright हो जाता है, और यहाँ पर बाकी की stationary item आप रख सकते हो, तो कह सकते हो, तो कह सकते हो, बड़ी है ना काई यह बेंटन का pencil box, यहाँ पर कईद हमारे पास एक astronaut है, यहाँ से pencil डाल के sharp करो, ऐसे open करके कच्रा निकाल सकते हो, और इसके head के अंदर, दो-दो eraser हमें यहाँ पर छोटी वाली मिल भी जाती है, और यहाँ पर हमारे 2 km दूर तक भी चली जाती है, इधर हमारे पास एक magic cup है, यह देखो, और इसको कैसी use करते है, ऐसे open करो, उपर push करो, यह देखो हमारे cup open हो गया, इसके अंदर आप चाय, coffee, पानी, juice, कुछ भी पी सकते हो, और use करने के बाद वापस से इसको बंद करके, आप अराम से रख स कैचरा निकाल के फैक सकते हो, और यहां पर हमारे पास dragon balls का एक बहुत अच्छा keychain है, देखो, कितना बढ़िया लग रहा है, कितना शांदार है, और यहां पर हमारे पास एक बहुत ही बढ़िया शापनर है, यहां से पैंसर डलके शाप करो, ढखकन खोल के कैचरा निकालो यहां पर eraser है, और यहां पर एक brush भी दिया गया है, इतर हमारे पास एक green color का band tan वाला fidget spinner है, जो बहुत ही लाजवाब तरीकी से खूलीता है, जो जो गिर गया, काफी मस्त है और काफी heavier तूटता भी नहीं है, इतर हमारे पास एक car वाला शापनर है, यहां से दो दो पैंसर लाज़ करो, और ऐसे ओपन करके सारा कच्रा निकालके फैक करो, इतर हमारे पास एक kiwi fruit वाला शापनर है, यहां से पैंसर डालके शापनर बाद में इसको इस ही तरीके से ओपन Grüर वाला शापनर है, इधर से पैंसर डालके शापनर और तो सारा कच्रा इसमें store हो जाएगा, बाद में एर प्लेन को ऐसे उपन करके अब कच्रा निकाल कर फैक सकते हो इधर हमारे पास एक कॉर्ण वाला भुट्टे वाला शापनर है इसमें यहाँ से पैंजिल डालके शाप करो और सारा कच्रा आप निकाल करके फैक सकते हो देखो कितना इजी है काफी काम का है गाईज रंप यह हमारे पास यहाज है यहां पर एक मल्टी कलर पैन है यह बहुत याइन वाला पैन हिए यह बहुत को like कर देना, comment में अपना नाम, अपनी city का नाम बताना और आपको क्या क्या अच्छा लगा ये भी बताना, और वीडियो को WhatsApp पर share कर देना दोस्तों कर दोस्तों कर ताकि वो लोग भी enjoy कर सकें और चैनल पे अगर आप नहीं है तो चैनल को subscribe करके all की कवा लेना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अप्लोड करूं तो आपको एजिली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएं बाई बाई दोस्तों